Welcome to all my dear students, स्वागत है आपका अपने चैनल पढ़ाई लिखाई पे विद मी वीरेंद्र। आज स्टूडेंट्स हम देखने वाले हैं NCERT की एक्सरसाइज। किसकी एक्सरसाइज? NCERT की एक्सरसाइज देखने वाले हैं। Class 8 की चैप्टर है 6, जिसका नाम है combustion and flame. इससे पहले हमने और भी वीडियोस देखे थे, इसी डिफरेंट डिफरेंट बुक के देखे, तो आज हम NCERT की एक्सरसाइज सॉल्व करने वाले हैं। इससे पहले हम वीडियो स्टार्ट करें, हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए, और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा ताकि टाइमली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। आइए तो बिना कोई वक्त गवाए हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रहा पहला question, list the conditions under which combustion can take place. ऐसी कंडीशंस आपको बतानी है जिसके अंतर्गत या जिनकी वजह से Combustion होता है। The condition under which combustion can take place are, ठीक है, तो आंसर है इसका ये कि भाई ऐसी कौन-कौन सी कंडीशन है, वो कंडीशन जिनके अंतर्गत Combustion होता है, वो कंडीशन क्या है, वो परिस्थितियां क्या हैं जिनकी वजह से Combustion होता है। ठीक, देखिए पहली कंडीशन है प्रेजेंस ऑफ कंबस्टिबल सब्सटेंस, यानी कि आप कहेंगे कि भाई जिस चीज को जलना है, जिस चीज का Combustion होना है, वो सब्सटेंस, वो मटेरियल प्रेजेंट तो हो। ठीक है, जैसे कि भाई वुड है, पेट्रोल है, ये वो, यानी जो फ्यूल है, ठीक है, जिसका Combustion होना है वो चीज प्रेजेंट हो, बिल्कुल सही चीज है, उसकी रिक्वायरमेंट तो कंपलसरी है। Second, presence of supporter of combustion. अब Combustion को सपोर्ट करने वाली चीजें, that is oxygen का होना जरूरी है। जब भी कोई Combustion होता है, कोई चीज जलती है, तो बिना ऑक्सीजन की प्रेजेंस के नहीं जल सकती। तो यानी प्रेजेंस ऑफ सपोर्टर, यानी Combustion का सपोर्टर किसको कहा जाता है, तो वो कहा जाता है ऑक्सीजन को। चलिए ठीक, थर्ड चीज जो है, जो रिक्वायरमेंट है, अटेनमेंट ऑफ इग्निशन, यानी कि अटेनमेंट मतलब प्राप्त करना किस चीज को, इग्निशन और किंडलिंग टेम्परेचर। यानी देखिए हर चीज क्या होती है, <clears throat> जैसे कि हम बात करें अगर वुड की बात करें तो उसको आप गर्म करेंगे, बहुत देर में आग पकड़ती है, पेट्रोल जल्दी आग पकड़ लेता है, ठीक है, वो जल्दी जलना शुरू हो जाता है। इसी तरह से तो हर मटेरियल का, हर सब्सटेंस का अपना एक टेम्परेचर होता है, जब तक वो उस पर्टिकुलर टेम्परेचर तक नहीं पहुंच जाता है तब तक वो आग नहीं पड़ता, पकड़ता है, उसका Combustion नहीं होता, ठीक है। तो उस टेम्परेचर को हम क्या बोलते हैं, इग्निशन टेम्परेचर और किंडलिंग टेम्परेचर, ठीक है। तो अटेनमेंट ऑफ इग्निशन और किंडलिंग टेम्परेचर का होना बहुत जरूरी है, यानी उस टेम्परेचर तक उस सब्सटेंस का पहुंचना जरूरी है। तो यानी डायग्राम की मदद से भी दिखाया गया है कि भाई देखो, सबसे पहले जरूरी है कंबस्टिबल सब्सटेंस, जो सब्सटेंस चलेगा उसका प्रेजेंस होना जरूरी है। नंबर 2 ऑक्सीजन का प्रेजेंस होना जरूरी है। नंबर 3 इग्निशन टेम्परेचर का होना जरूरी है। तो ये तीनों जब होंगी तब होगा आपका Combustion, तब क्या होगा, combustion. Next, fill in the blanks. दूसरा क्वेश्चन है fill in the blanks. क्या है इस क्वेश्चन में, देखिए burning of wood and coal causes, यानी कि लकड़ी के और कोयले के जलने से क्या चीजें होती हैं ऑफ एयर। एयर में क्या चीजें होती है, तो एयर का क्या होता है भाई, लकड़ी अगर एयर में खुले वातावरण में जल रही है, कोयला अगर जल रहा है, तो एनवायरमेंट को क्या होगा, एयर को क्या होगा भाई, पोल्यूट होगी, वो धुआं वगैरह जाएगा तो पोल्यूट होगी, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, पॉल्यूशन। वहां पे एयर को क्या होता है, एयर पॉल्यूशन होता है।
Second, a liquid fuel use in homes, एक ऐसा फ्यूल जो कि लिक्विड स्टेट में है और जो कि घरों में यूज होता है, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे दो तीन पॉइंट आप समझ लीजिएगा, ठीक है। इससे पहले भी कुछ वीडियोस में हमने क्वेश्चन कराया तो वहां पे हमने आंसर लिखा था आपको एलपीजी, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, यानी आज की डेट बाद। अब देखो यहाँ पे क्या क्वेश्चन में थोड़ा सा फॉल्ट ये है, a liquid fuel use in home, ऐसा लिक्विड फ्यूल जो घरों में यूज होता है। अब देखो अगर वो एक चीज यहाँ पे ये ऐड कर देता कि रूरल यानी गांव में जो यूज होता है, तो आप समझ सकते थे केरोसिन बेटर ऑप्शन हो जाता, ठीक है। अगर वो जोड़ देता सिटीज में है, भाई होम्स तो, अ, घर क्या होते हैं, शहरों में भी होते हैं और गांव में भी होते हैं, ठीक है। तो शहरों की बात करें तो वहां पे क्या एलपीजी ज्यादा यूज होती है, वो गैस थी लेकिन उसको सिलेंडर में भर के लिक्विड बनाया गया है, तो यानी जब हम उसको यूज कर रहे हैं उस टाइम पे क्या है, वो लिक्विड अवस्था में। तो यानी यहाँ पे दो ऑप्शन हो सकते हैं, one is LPG and another is kerosene, ठीक है। तो दोनों ऑप्शन हो सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो आपको समझना होगा किन परिस्थितियों में क्या चीज है। पुराने समय की अगर वहां एंशिएंट टाइम की टाइम की बात करता, ओल्ड टाइम में, तो वहां पे केरोसिन यूज होता था, लेकिन आज की डेट में केरोसिन का यूज घटता चला जा रहा है, एलपीजी का यूज बढ़ता चला जा रहा है। तो आप लोग में से हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट ने तो केरोसिन वगैरह मिट्टी का तेल का तो नाम भी ना सुना हो, मे बी ऐसे हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बात करें तो भाई देखो दो ऑप्शन हो जाएंगे यहाँ पे, केरोसिन भी सही ऑप्शन है, एलपीजी भी सही ऑप्शन है, ठीक है। तो फिलहाल हम यहाँ पे कर देते हैं केरोसिन, ठीक है। हेयर एलपीजी में आल्सो भी करेक्ट ऑप्शन, यानी एलपीजी भी यहाँ पे राइट ऑप्शन हो सकता है। तो आपको ध्यान रखिएगा, आपको केरोसिन अगर देखिए कभी-कभी क्या करता है fill in the blanks में भी आपको पांच छह वर्ड दे देता है कि इन्हीं में से कुछ आपको भरना है, तो वहां पे केरोसिन अगर दिया है तो केरोसिन हो जाएगा, अगर केरोसिन नहीं है और एलपीजी दिया है तो एलपीजी सही हो जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल हम यहाँ पे भर दे रहे हैं केरोसिन। चलिए, fuel must be heated to its before it start burning, fuel must be heated, fuel को गर्म करना चाहिए, हीट करना चाहिए, टू इट्स उसके कहां तक, बिफोर इट्स स्टार्ट बर्निंग, इससे पहले कि वो जले उसको कहां तक गर्म करना चाहिए, किस टेम्परेचर तक गर्म करना चाहिए, हीटअप करना चाहिए, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा उसके इग्निशन टेम्परेचर तक आपको हीटअप करना चाहिए। Next, fire produced by oil can not be controlled by, यानी कि जो आग लगती है, फायर प्रोड्यूस होती है बाय ऑयल, यानी तेल जब जलता है, पेट्रोल या डीजल, ये आपने सुना होगा कि ईरान में, इराक में, यहाँ पे क्या तेल के कुओं में आग लग जाया करती है अक्सर, ठीक है। तो यानी वहां पे अगर आग लग चुकी है तो उसको कैसे कंट्रोल करेंगे, या इसमें पू-, इसमें क्या पूछा जाएगा, इसमें पूछा गया कैन नॉट बी कंट्रोल, उसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते। किस चीज से, तो देखो भाई किससे, वाटर से आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं बेटा। वाटर आप डालेंगे, वाटर हैवी होता है, वो तेल के नीचे चला जाएगा, तेल ऊपर ऊपर जलता रहेगा, तो वाटर से वो कंट्रोल नहीं हो सकती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, थर्ड क्वेश्चन है, explain How the use of CNG in automobiles has reduced pollution in our cities. आपको ये बताना है कि जो सीएनजी होती है जिसकी फुल फॉर्म होती है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, तो ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है इसकी फुल फॉर्म, ठीक है। तो वो ऑटोमोबाइल्स में, व्हीकल्स में हम जो यूज करते हैं वो एयर पॉल्यूशन को किस तरह से घटाता है शहरों में, यानी कि पेट्रोल की डीजल की जगह अगर आप सीएनजी का इस्तेमाल करेंगे तो बाकी के कंपैरिजन में पॉल्यूशन थोड़ा कम होगा, यानी ये पॉल्यूशन को कम करने में मदद करती है सीएनजी। तो किस तरीके से करती है, है ना, वो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो देखिए भाई, CNG that is compressed natural gas burns complete, ये पूरी तरह पूर्णतः जल जाती है विदाउट लीविंग एनी रेजिड्यू, कोई वेस्ट कोई रेजिड्यू छोड़े हुए जल जाती है। So it can reduce pollution in our cities. कहने का मतलब है जो कोयला होता है, जो लकड़ी होती है, पेट्रोल होता है, डीजल होता है, ये वेस्ट मटेरियल बहुत छोड़ते हैं और जो कि एनवायरनमेंट में जाके उसको पॉल्यूट करते हैं, लेकिन ये पूरी तरह कंप्लीटली जल जाती है, तो ये बहुत ज्यादा कोई भी लगभग नेग्लिजिबल रेजिड्यू छोड़ती है, तो इसलिए क्या करती है, ये पॉल्यूशन घटाने में हमारी मदद करती है। आपने देखा होगा बहुत सारी गाड़ियों में पीछे सिलेंडर रखा रहता है जिसमें कि सीएनजी गैस भरी जाती है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस भरी जाती है। चलिए नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है, compare LPG and wood as fuel, यानी आपको एलपीजी को और वुड को, यानी घरों में खाना बनाने के लिए जो लकड़ी यूज होती है और एलपीजी आप जो यूज कर रहे हैं उनमें दोनों में क्या अंतर है, उनकी कंपैरिजन करके आप बताइए। देखिए भाई, एलपीजी की बात करें, LPG leaves no residue after burning, जलने के बाद एलपीजी कोई भी रेजिड्यू कोई भी वेस्ट नहीं छोड़ती है, ये सबसे बड़ी खासियत है इसकी। जबकि वुड की बात करें तो wood leaves residue after burning, wood काफी सारे रेजिड्यू छोड़ती है, ठीक। The calorific value of LPG is more, यानी कि एलपीजी की कैलोरिफिक वैल्यू बहुत ज्यादा होती है, जबकि वुड की कैलोरिफिक वैल्यू क्या होती है, लेस। कहने का मतलब है एक किलोग्राम एलपीजी को जलाओगे तो वो ज्यादा अमाउंट में हीट देगी, एक किलोग्राम वुड को जलाओगे तो वो कंपैरेटिवली कम अमाउंट में हीट देगी। तो यानी एक kilogram fuel, one KG fuel जो हीट एनर्जी देता है उसको कहते हैं उसकी कैलोरिफिक वैल्यू। चलिए next, it is in liquid state. LPG की बात करें तो ये लिक्विड, घरों में जो सिलेंडर आता है वो लिक्विड स्टेट में होती है गैस उसमें, है ना, वो गैस जो होती है उसको कंप्रेस करके लिक्विड में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो आप कभी सिलेंडर को हिला डुला के देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा पानी जैसा कुछ उसमें टहला हिल डुल रहा है ना। चलिए, it is in solid state, wood तो किसमें होती है भाई, सॉलिड स्टेट में होती है। Okay, it can be easily stored and transport, यानी कि जो सिलेंडर में गैस होती है, एक सिलेंडर में आपने भर ली, उसको आराम से कहीं भी ले जा सकते हैं, स्टोर करके रखे रह सकते हैं, साल दो साल डेढ़ साल रखा रहेगा, दो चार महीने रखा रहेगा। लेकिन वुड क्या हो जाती है, खराब हो जाती है। तो कह रहा है कि इट इज टिपिकल, वुड को टिपिकल है स्टोर करना और ट्रांसपोर्ट करना, एक जगह से दूसरी जगह ले जाना थोड़ा टिपिकल होता है कंपेरेटिवली। चलिए, तो ये कुछ Difference थे, one two three four, four differences हमने यहाँ पे दिए थे, ठीक है। नेक्स्ट, Give reasons for the following statement. इन स्टेटमेंट्स के लिए आपको रीजन बताना है, ये जो बातें कही गई हैं ऐसा क्यों है, उसका कारण आपको बताना है। चलिए, तो पहला है water is not use to control fires involving electrical equipments, यानी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स में जब आग लग जाती है वो आग पकड़ लेते हैं तो हमें वाटर का यूज नहीं करना चाहिए आग बुझाने के लिए। ऐसा क्यों, ये कारण आपको बताना है। And the second one is LPG is better domestic fuel than wood. LPG एक अच्छा घरेलू ईंधन है वुड के कंपैरिजन में, लकड़ी के कंपैरिजन में। Third, paper by itself catches fire. Paper अपने आप आग पकड़ लेता है, whereas a piece of paper, जबकि एक कागज का टुकड़ा जो होता है उसको अगर रैप्ड कर दिया जाए, लपेट दिया जाए around an aluminium pipe, aluminium pipe के चारों तरफ, तो वो आग नहीं पकड़ता। यानी कि आपसे एक कहा जा रहा है एक नॉर्मल पेपर है उसको आप गर्म करोगे तो वो इजीली हीटअप हो जाता है और आग पकड़ लेता है, जबकि उसी पेपर को एक एल्यूमिनियम पाइप के ऊपर लपेट दोगे, ठीक है, और उसको जलाने की कोशिश, गर्म करने की कोशिश करोगे तो जल्दी आग नहीं पकड़ेगा। ऐसा क्यों है ना। चलिए तो पहले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। Water is not use to control fire involving electrical equipments. तो देखो भाई, water is not be use to put off fire in electrical equipments because and wiring as water conduct electricity. यानी भाई बिजली के तारों वगैरह में किसी इंस्ट्रूमेंट में आग लगी हुई है और आप बाल्टी भर भर के पानी फेंक रहे हैं, तो भाई वाटर क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर होता है, उसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर जाएगी, जो पानी फेंक रहा है वहां तक इलेक्ट्रिसिटी पहुंच जाएगी, आपको शॉक लगेगा, झटका लगेगा, है ना, डेथ भी हो सकती है। तो ये सब चीजें नहीं करनी चाहिए, यानी बिजली के इंस्ट्रूमेंट में जो आग लगी है उसको पानी से नहीं बुझाना चाहिए आपको। Next, LPG is better domestic fuel than wood. LPG एक अच्छा घरेलू ईंधन है किसके कंपैरिजन में, लकड़ी के कंपैरिजन में, ठीक। तो क्यों है भाई, कारण क्या है? LPG leaves no residue, LPG कोई भी रेजिड्यू नहीं छोड़ती है आफ्टर बर्निंग, जलने के बाद। Calorific value of LPG higher, और भाई देखो एलपीजी कोई रेजिड्यू भी नहीं छोड़ती है, कैलोरिफिक वैल्यू एलपीजी की ज्यादा है, एक किलोग्राम इसको जलाओगे एलपीजी को तो ज्यादा हीट देगा, ठीक है, लकड़ी के कंपैरिजन में। The air pollution due to LPG is negligible, LPG की वजह से एयर पोल्यूशन भी नहीं होता है, तो ये फायदे हैं। वाइल वुड, जबकि जो वुड है वो पोल्यूट करती है एनवायरमेंट को, यानी इतने सारे फायदे हैं एलपीजी के ओवर वुड, वुड के कंपैरिजन में। So LPG is better fuel than wood, तो इसलिए एलपीजी एक बेटर फ्यूल है, अच्छा फ्यूल है इन कंपैरिजन टू वुड। चलिए next question, third part, paper by itself catches fire. Paper क्या करता है, अपने आप से आग पकड़ लेता है इजीली, आसानी से आग पकड़ लेता है, whereas a piece of paper wrapped around an aluminium pipe does not. यानी देखो भाई, आप एक कागज लेके आए, कागज में आपने आग लगाई यहां से तो वो आग पकड़ लेगा, लेकिन एक एल्यूमिनियम का पाइप ले लो, आप क्या ले लो बेटा, एक एल्यूमिनियम का पाइप ले लो और उसी के ऊपर, उस पाइप के ऊपर वो कागज लपेट दो। अब इसको माचिस की तीली से जलाने की कोशिश करोगे तो कंपेरेटिवली ये देर में आग पकड़ेगा। ऐसा क्यों? देखो भाई रीजन क्या है, the paper by itself catches fire easily, यानी पेपर जो होता है इजीली आग पकड़ लेता है because its ignition temperature is low, क्योंकि उसका इग्निशन टेम्परेचर लो होता है। यानी कागज का इग्निशन टेम्परेचर क्या होता है, लो होता है। यानी देखो वैसे तो कागज का इग्निशन टेम्परेचर फिक्स होता है, मान लो अगर सपोज करो भाई 30 डिग्री सेल्सियस, इस 30 के ऐसे मान लो 60 डिग्री सेल्सियस है, तो कागज का तो उतना ही रहेगा, ठीक है। अब दूसरे केस में समझते हैं, when the paper is wrapped around aluminium pipe, जब उस पेपर को एल्यूमिनियम पाइप के ऊपर अराउंड लपेट देते हो आप, then it do not catches fire, ये आग नहीं पकड़ता है, because aluminium pipe aluminium absorb the heat. यानी जब आप उस कागज को गर्म करने जाओगे माचिस की तीली से या कैंडल से उसको गर्म करने जाओगे, तो वो कागज को जो हीट दी जा रही है वो हीट कौन एब्जॉर्ब कर लेगा, वो एल्यूमिनियम का पाइप भी एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि एल्यूमिनियम क्या होता है, हीट का अच्छा कंडक्टर होता है, ठीक है। तो यानी जो हीट आप कागज को दे रहे थे वो एग्जैक्टली कागज को तो मिल ही रही है, साथ ही साथ एल्यूमिनियम पाइप को भी, यानी कागज की हीट एल्यूमिनियम पाइप को भी चली जा रही है, तो वो कागज अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच नहीं पा रहा, जिस टेम्परेचर पे वो आग पकड़ता है उस टेम्परेचर तक पहुँच नहीं पा रहा, क्योंकि वो हीट, कागज की हीट किसको मिल गई, एल्यूमिनियम को, इस वजह से, ठीक है। Supply to the paper and the paper do not reaches, यानी एब्जॉर्ब कर लेता है एल्यूमिनियम का वो हीट जो कि पेपर को सप्लाई की गई थी, इस वजह से do not reaches to its ignition temperature, और कागज अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच नहीं पाता है, ठीक है। तो इसलिए पहुँच नहीं पाएगा तो आग भी नहीं लगेगी, आग नहीं पकड़ेगा वो, ठीक। चलिए next, make a label diagram of a candle flame. एक कैंडल Flame का डायग्राम बनाना है, तो डायग्राम बनाना है तो बेटा ये आपके प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन है, ठीक है। तो डायग्राम कैंडल आप बना लीजिएगा, तीन लेयर उसकी दिखा दीजिएगा, तीन जोन आपके दिखा दीजिएगा। अंदर वाली जो होती है इनर मोस्ट जोन जो होती है वो अनबर्न्ट होती है, ठीक है, बैक्स होता है अनबर्न्ट बैक, और जो कि ब्लैक कलर का होता है, ठीक है। और, अ, जो मिडिल जोन होती है, ठीक है, वो क्या होती है, मॉडरेटली हॉट, बहुत ज्यादा गर्म नहीं होती है, बहुत ज्यादा ठंडी भी नहीं होती है, ठीक है। मिडिल जोन पार्शियली Combustion, थोड़ा सा Combustion होता है और ये येलो कलर की होती है। और सबसे बाहर की जो होती है, ठीक है, आउटर जोन कंप्लीटली कंप्लीट Combustion यहाँ पे होता है, ये ब्लू कलर की होती है, ठीक है। तो इस तरह से ये डायग्राम बना लीजिए अपने हाथ से और नोमेनक्लेचर नाम लिख के देख लीजिएगा। तो बेसिकली ये प्रैक्टिस के लिए आपके क्वेश्चन है। चलिए next, name the unit in which the calorific value of fuel is expressed. आपको उस यूनिट का नाम बताना। देखिए जैसे हम द्रव्यमान मास नापते हैं, मेजर करते हैं तो किलोग्राम में, ठीक है, और पेट्रोल ये क्वांटिटी मेजर करते हैं तो लीटर में, वॉल्यूम नापते हैं तो लीटर में, डिस्टेंस नापते हैं तो मीटर में, इस तरह से। तो ठीक उसी तरीके से नेम द यूनिट, उस यूनिट का नाम बताना है which is in which the caloric value of fuel is use express, यानी फ्यूल की, ईंधन की जो कैलोरिफिक वैल्यू है वो किसमें, किस यूनिट में नापते हैं, मीटर में, लीटर में, किलोग्राम में, किसमें, तो उस यूनिट का नाम क्या है बताइए, ठीक। आंसर देखते हैं, the calorific value of fuel is expressed in unit, उस यूनिट का नाम क्या है, किलो जूल पर किलोग्राम। किलो जूल पर किलोग्राम यानी पहले लिखेंगे किलो जूल और डिवाइड में लिखेंगे किलोग्राम, यानी कि किलो जूल का मतलब हो गया कि भाई इतने किलो जूल हीट देती है पर किलोग्राम, मतलब एक किलोग्राम, ठीक है। तो यानी कि जैसे हम बात करें कि भाई पेट्रोल, आप पेट्रोल पंप पे जाते हैं, डीजल पंप पे जाते हैं, तो आप क्या कहते हैं भाई, आप कहते हैं कि एक लीटर पेट्रोल कितने का दिया या क्या रेट चल रहा है, तो वो कहता है कि सौ रुपए लीटर। सौ रुपए लीटर मतलब हंड्रेड रुपीज पर लीटर, एक लीटर कितने का, हंड्रेड। तो ऐसे ही है, क्या है, केजी किलो जूल पर किलोग्राम, यानी कि इतने किलो जूल पर किलोग्राम, एक किलोग्राम इतने किलो जूल आपको देगा, अब जो भी वहां पे वैल्यू आएंगी, ठीक है। Next, explain how CO2 is able to control fire. आपको यह बताना है कि CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड कैसे आग को कंट्रोल करने में सहायक होती है, कैसे उसको कंट्रोल कर लेती है। आंसर देखते हैं। CO2 being heavier than the oxygen, CO2 oxygen से भारी होती है, बिल्कुल सही बात है। Covers the fire like a blanket, ये जहां पे आग लगी हुई है उसके चारों तरफ फैल जाती है, जैसे कंबल उड़ा देते हैं किसी को, कंबल कपड़े से घेर लेते हैं, कवर कर लेते हैं, ऐसे ये क्या कर लेती है, जहां पे Combustion हो रहा है उसको चारों तरफ से एक ब्लैंकेट, एक कवर बना लेती है, ठीक है। Since the contact between the fuel and oxygen is cut off, और जब ये कवर बना लेती है तो कवर के बाहर क्या है, एनवायरनमेंट है, ऑक्सीजन है, और कवर के अंदर क्या है, जहां पे ऑक्सीजन Combustion हो रहा था, तो यानी बाहर वाले एनवायरनमेंट का और अंदर जो Combustion हो रहा है वहां पे ऑक्सीजन का ट्रांसफर रोक देती है, दोनों का कॉन्टेक्ट होने नहीं देती है। और जब उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो ऑक्सीजन अंदर वाली जल के खत्म हो जाएगी, तो आग अपने आप कंट्रोल हो जाएगी। तो ये काम करती है CO2। चलिए next, It is difficult to burn heap of green leaves but dry leaves catch fire easily. Explain. कह रहा है it is difficult, ये कठिन है क्या, burn a heap of green leaves, यानी कि बहुत सारे ग्रीन पत्ते ले लो, एक ग्रुप ले लो ग्रीन पत्तों का, पत्तियां ले लो, पेड़ पौधों के पत्ते, हरे पत्ते, है ना, उनको जलाना कठिन है, वो आग आसानी से नहीं पकड़ते, जबकि सूखे पत्ते जो होते हैं वो आसानी से आग पकड़ लेते हैं, आसानी से जल जाते हैं। इस चीज को एक्सप्लेन करो, ऐसा क्यों है, ठीक है। चलिए एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। Green leaves contain moisture, green leaves जो होती हैं, हरी पत्तियां जो होती हैं, उनमें मॉइस्चर होता है, नमी होती है, मतलब पानी होता है उनके अंदर, है moisture. The ignition temperature of green leaves is more, तो इसकी वजह से क्या होता है, उनका इग्निशन टेम्परेचर होता है ज्यादा, क्योंकि मॉइस्चर है भाई, पानी है, तो उसको जलाने के लिए ज्यादा गर्म करना पड़ेगा ना, तो उनका इग्निशन टेम्परेचर क्या है, ज्यादा है, ठीक है। Is more than the dry leaves, किससे ज्यादा है, ड्राई लीव्स के कंपैरिजन में ज्यादा है। So it is typical to burn heap of green leaves while the ignition temperature of dry leaves is less, और जबकि ड्राई लीव्स का इग्निशन टेम्परेचर कम होता है, so they catch fire easily. कहने का मतलब है हरी पत्तियों में होता है मॉइस्चर, जिसकी वजह से उसका इग्निशन टेम्परेचर ज्यादा होता है, जबकि सूखी पत्तियों में मॉइस्चर नहीं होता है, इसलिए उनका इग्निशन टेम्परेचर कम होता है, इसलिए वो आसानी से आग पकड़ लेते हैं। Next, Which zone of a flame does a goldsmith use for melting gold and silver and why? आपको ये बताया गया है कि जो गोल्ड स्मिथ होते हैं, सुनार जो होते हैं, सोने के आभूषण वगैरह चीजें बनाते हैं, ज्वेलरी वगैरह बनाते हैं, उनकी बात की जा रही है। तो वो जो गोल्ड स्मिथ होते हैं वो गोल्ड को गलाने के लिए, मेल्ट कराने के लिए या सिल्वर को मेल्ट कराने के लिए, भाई कैंडल है, कैंडल में तीन जोन होती है, अंदर वाली inner zone, middle zone, outer zone. तो किस जोन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, ये सब चीजें करने के लिए, उसको मेल्ट कराने के लिए। तो देखो भाई, goldsmith blow the outermost zone of a flame, यानी जो आउटर मोस्ट जोन है, ये वाली जो जोन है जो कि ब्लू कलर की आपको दिख रही है, उस जोन का वो इस्तेमाल करते हैं with a metallic blow pipe, यानी एक पाइप लिए रहते हैं, एक रोड टाइप के लिए रहते हैं, उससे हवा फूंक मारते रहते हैं, ठीक है। तो ये आउटर वाली जो जोन है उसका इस्तेमाल करते हैं for melting gold and silver. The क्यों करते हैं भाई ये भी जान लेते हैं। द आउटर मोस्ट जोन, जो सबसे बाहर की जोन होती है, हैज मैक्सिमम टेम्परेचर, उसका टेम्परेचर सबसे ज्यादा होता है। और क्यों होता है ज्यादा? Due to the complete combustion, क्योंकि वहां पे कंप्लीट Combustion हो रहा होता है, इसलिए। So this zone is used by goldsmith, इसलिए इस जोन का इस्तेमाल क्या करते हैं हम, गोल्ड स्मिथ के द्वारा इसका इस्तेमाल किया जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इलेवन क्वेश्चन है, in an experiment 4.5 kilogram of fuel completely burn. एक एक्सपेरिमेंट में क्या होता है भाई, देखो एक एक्सपेरिमेंट में ऐसा देखा गया, क्या देखा गया कि 4.5 kilogram of fuel was completely burn, साढ़े चार किलोग्राम फ्यूल को जलाया गया, ठीक है, अच्छी बात है। The heat produced was measured to be one, कितना, 18000, ठीक है, यानी आपसे कहा जा रहा है साढ़े चार किलोग्राम फ्यूल को जलाया गया है, ठीक है, किसको, साढ़े चार किलोग्राम फ्यूल को जलाया गया है, ठीक है, और जलाने के बाद क्या किया गया, इतनी हीट निकली, कितनी देखिए, वन टेन हंड्रेड थाउजेंड, ठीक है, टेन थाउजेंड लैक्स, ठीक है, इतने किलोजूल हीट निकली है। Calculate the caloric value of the fuel, caloric value निकालनी है किसकी, फ्यूल की कैलोरिक वैल्यू आपको निकालनी है। चलो भाई क्या है देखते हैं। Heat produced by 4.5 kilogram of fuel, जो साढ़े चार किलोग्राम फ्यूल जलाया गया है उससे कितनी हीट मिली है आपको, इतनी हीट मिली है, बहुत सही, यानी टोटल हीट आपको इतनी मिली है। हीट प्रोड्यूस्ड बाय 1 किलोग्राम, तो आपको जब 1 किलोग्राम निकालना होता है तो टोटल हीट को जितने फ्यूल से मिली है उसको डिवाइड कर देते हैं। यानी आप ऐसे समझिए कि भाई आपको समझना है कि जो 10 किलोग्राम एप्पल हैं, सपोज करो 10 किलोग्राम एप्पल कितने के मिले हैं, 1000 रुपीज के, कितने के, 1000 के। तो आपसे कहा जाए कि 1 किलोग्राम कितने के मिलेंगे, तो भाई आप 1000 को 10 से डिवाइड कर देंगे, यानी 100 रुपीज के मिले, मान लिया एक एजम्पशन, ठीक है। तो हमने भी वही किया, टोटल हीट का अमाउंट जो होता है और जितने किलोग्राम से जनरेट हुई उसको डिवाइड कर दिया, डिवाइड करने पे आया 40,000 किलोजूल पर किलोग्राम, ठीक है। अब 1 किलोग्राम से कितनी मिल रही है, 40,000, तो उसी को तो हम क्या कहते हैं, कैलोरिक वैल्यू। यानी 1 किलोग्राम के फ्यूल के जलने से जो हीट मिलती है that is forty, 40,000 kilojoule per kilogram, यही हो गई उस फ्यूल की कैलोरिफिक वैल्यू, ठीक है। तो इस टाइप से क्वेश्चन होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं।
Can the process of rusting be called combustion? यानी कि लोहे पे जो ये देखो पाइप दिख रहा है आपको लोहे का, इस पे जंग लग चुका है, कोरोजन लग चुका है, रस्टिंग हो चुकी है, तो क्या इसको भी Combustion कहा जा सकता है? चलिए देखते हैं। The process of rusting can not be called as combustion. Process जो है रस्टिंग का उसको हम Combustion नहीं कह सकते, कैन नॉट बी कॉल्ड नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि भाई Combustion की इसमें कैरेक्टरिस्टिक्स तो होनी चाहिए। देखते हैं, इन Combustion, Combustion की बात करें, substance reaches to its ignition temperature, तो क्या होता है Combustion में जो सब्सटेंस होता है वो अपने इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंचता है, उतना टेम्परेचर हीटअप करना पड़ता है, एंड रिएक्ट विद ऑक्सीजन, तब ऑक्सीजन से रिएक्ट करने के बाद एंड प्रोड्यूसेस हीट लाइट, और वो हीट भी प्रोड्यूस करता है, लाइट भी प्रोड्यूस करता है, तो इस प्रोसीजर को कहते हैं Combustion. अब देखते हैं क्या रस्टिंग में, क्या जंग लगने में, कोरोजन में ऐसी चीजें होती हैं। तो देखो, बट इन रस्टिंग, रस्टिंग की बात करें, the substance not reaches to its ignition temperature, substance अपने इग्निशन टेम्परेचर तक नहीं पहुंचता, and no light is produce, कोई लाइट भी प्रोड्यूस नहीं होती है, but negligible heat is produce, कभी-कभी थोड़ी बहुत हीट प्रोड्यूस हो जाती है, तो यानी कि ज्यादातर कैरेक्टरिस्टिक इसमें Combustion की नहीं है, तो इसको हम Combustion नहीं कह सकते हैं। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, इसको हम Combustion नहीं कह सकते हैं। चलिए थर्ड थर्टीन क्वेश्चन देखते हैं। अबीदा, ये शायद अदीबा होगा मे बी, है ना, देख लीजिएगा। Adiba and Ramesh were doing an experiment, ठीक है, आबिदा भी हो सकता है। Abida and Ramesh were doing an experiment in which water was to be heated in a beaker, यानी आबिदा जो है और रमेश जो है वो एक एक्सपेरिमेंट करने चले गए, ठीक है, एक एक्सपेरिमेंट करने चले गए। उस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने क्या पाया कि देखो भाई, दोनों ने क्या किया, एक पानी बीकर लिया, बीकर में पानी लिया और उसको गर्म करने लगे। अब अबीदा ने क्या किया, Abida kept the beaker near the wick in the yellow part of the candle, यानी कि अबीदा ने जो उसका बीकर था जिसमें पानी रखा होता उसको कैंडल से गर्म करने की कोशिश कर रहे हैं, उस कैंडल के येलो वाले पार्ट के, यानी कैंडल की जो जोन होती है मिडिल जोन के पास उसको ले जाके गर्म करने की कोशिश की, ठीक है। जबकि रमेश ने क्या किया, Ramesh kept the beaker in the outermost part, Ramesh ने अपने बीकर को कैंडल की जो जोन है उसके आउटर मोस्ट पार्ट पर रख, रखकर गर्म करने की कोशिश की। Okay, whose water will get heated in a shorter time, तो किसका पानी जल्दी गर्म हो जाएगा? कहने का मतलब है अबीदा जो है वो मिडिल जोन, कैंडल की जो मिडिल जोन है वहां पे रख के गर्म कर रही है, और रमेश जो है आउटर जोन पे रख के गर्म कर रहा है, तो किसका पानी जल्दी गर्म हो जाएगा? भाई जिस जोन का टेम्परेचर ज्यादा होता होगा उस जोन का वो क्या होगी, जल्दी गर्म हो जाएगा। तो देखते हैं, the beaker of Ramesh will get heated in a shorter time, Ramesh का जो बीकर है, पानी का जो बीकर है वो जल्दी गर्म हो जाएगा, शॉर्ट टाइम में हो जाएगा, because the outermost part of the flame has the higher temperature, क्योंकि आउटर मोस्ट पार्ट जो होता है, बाहरी जोन जो होती है उसका टेम्परेचर हायर होता है, ज्यादा होता है in comparison to yellow part. Yellow part यानी मिडिल जोन के कंपैरिजन में, तो क्या हो जाएगा, रमेश का बीकर जल्दी गर्म हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से एक क्वेश्चन थे। आपको वीडियो कैसा लगा, क्या सॉल्यूशन ये आपके लिए हेल्पफुल है, और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए देखते रहिए हमारा चैनल पढ़ाई लिखाई विद मी।